Hello students, welcome to MOS classes. आज हम 8th class Math NCRT के chapter number 13 की exercise 13.2 का 8th question करेंगे. 8th question में हमसे कहा गया students, A factory requires 42 machines to produce a given number of articles in 63 days. एक factory है, जिसमें 42, 42 machines use की जाती हैं, produce करने के लिए कुछ articles है, कुछ चीजे बनाने के लिए और वो articles कितने दिनों में बनाने हैं, 63 days में. यानि 63 days में काम पूरा करने के लिए 42 machines काम करती हैं. आगे हमसे कहा गया है, How many machines would be required to produce the same number of articles in 54 days? यानि कि जो काम 63 days में हो रहा था, उसी को अगर 54 days में complete करना है, तो कितनी machines की जरूरत पड़ेगी? How many machines would be required? मतलब कितनी machines की जरूरत पड़ेगी? अगर 63 दिन की बजाए, 54 यानि 54 दिनों में अगर आपने काम खतम करना है, देखें, जब 63 days में काम पूरा होता है, तो उसके लिए 42 machines काम कर रहे हैं, तो 54 days में अगर काम पूरा करना है, यानि कि number of days कम हो रहे हैं, अगर आपको ज़ल्दी काम पूरा करना है students, तो मशीनों की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, इसका मतलब simply यह कौन सा case है, यह inverse proportion का case है, देखें, number of machines पहले 42 थी, 42 machine काम कर रहे थी, तो कितने दिनों में काम पूरा हो रहा था, 63 days में, तो number of days थे 63, अब number of days हमें कहा गया कि 54 यूज़ करना है, तो उसके लिए कितने number of machines चाहिए, यानि यह x2 हमें find out करना है, एक चीज अगर कम हो रही है, तो दूसरी चीज यहाँ बढ़ रही है, अगर number of days हमें कम करने है, तो मशीनों की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, तो यह inverse proportion का case है, तो inverse proportion का formula यूज़ करते हैं students, x1 into y1 is equal to x2 into y2, x1 की जगा यह 42, into y1 की जगा यह 63 is equal to, x2 हमें यह find out करना है, as it is आ गया, into y2 यह 54, यहाँ पर as it is, अब हमें x2 चाहिए, तो यह 54 यहाँ multiply से इदर, divide में आ जाएगा, अब देखिए इसकी calculation कैसे होगी, अगर हम इसको calculate करना है, तो यहाँ पर 54 और 63, यह दोनों 9 की table से कट सकते हैं, देखिए, 9, 6 दा 54, 9, 7 दा 63, उसके बाद यह 42, इस 7 से कट सकता है, 6, 1 दा 6, 6, 7 दा 42, नीचे तो सिरफ 1 रहा गया, और उपर देखिए, 7 इंटो 7, यानि के 49, X2 की value आ गई 49, और X2 हमें क्या बता रहा है, कि जब number of days 54 होंगे, यानि कि हमें 54 days में अगर काम complete करना है, तो number of machines ही X2 है, और वो X2 क्या आ गया 49, यानि अगर 63 days की बजाए, 54 days में आपको काम पूरा करना है, तो आपको 42 की बजाए, ये 42 के बजाए, तो आपको 49 machines को use करना पड़ेगा, I hope students आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है, तो इसे like, share और subscribe कीजिए, Thank you.